Varanasi live, सच के साथ।
नमस्कार, Siti Varanasi Live में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अमित मिश्रा। आइए आज के हेडलाइंस पर डालते हैं एक नजर। भोजोबीर सिंधोरा मार्ग पर अतिक्रमण दस्ते का हुआ विरोध, बैरंग लौटा दस्ता। रामचरितमानस पर टिप्पणी करने वालों पर भड़की भारतीय अवाम पार्टी, जलाया पुतला। ढूंढीराज गणेश मंदिर को विस्थापित किए जाने को लेकर श्री अन्नपूर्णा मंदिर के महंत ने आंदोलन की दी चेतावनी। और बीएचयू के कला संकाय प्रेक्षागृह में आयोजित 2 दिवसीय रामायण कॉन्क्लेव का शुभारंभ। और अब समाचार विस्तार से। भोजोबीर सिंधोरा मार्ग पर शुक्रवार की सुबह अतिक्रमण दस्ते द्वारा अतिक्रमण हटाए जाने का व्यापारियों ने जबरदस्त विरोध किया। भोजोबीर से सिंधोरा मार्ग पर आज शुक्रवार को प्रातः अतिक्रमण दस्ता अपने लाव लश्कर के साथ पहुंचा। अतिक्रमण दस्ते ने भोजोबीर सब्जी मंडी के पास नाले पर किए गए अतिक्रमण को हटाना प्रारंभ किया, जिसको लेकर व्यापारी लामबद्ध हो गए और अतिक्रमण दस्ते का विरोध करने लगे। इसी दौरान पुलिसकर्मियों द्वारा लाठी भांजे जाने से एक व्यापारी का सिर फट गया, इसको लेकर व्यापारी सड़क पर जाम कर विरोध करते हुए संबंधित कर्मी के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग करने लगे। विरोध प्रदर्शन की जानकारी एसीपी कैंट अतुल अंजान को हुई तो उन्होंने इसकी जानकारी उच्च अधिकारियों को देते हुए वह स्वयं मौके पर पहुंचे। इस दौरान एडीएम सिटी गुलाबचंद भी मौके पर पहुंच गए। अधिकारियों ने व्यापारियों को समझाने का प्रयास किया, लेकिन वे मानने को तैयार नहीं हुए, जिससे भोजूबीर सिंधोरा मार्ग पर जबरदस्त जाम लग गया। व्यापारी के सर फटने की जानकारी जब व्यापारी नेताओं को हुई तो वे भी मौके पर पहुंच गए। इस संदर्भ में ACP cantt doctor Atul Anjan Tripathi ने बताया कि व्यापारियों द्वारा सड़क पर किए गए अतिक्रमण को हटाने हेतु अतिक्रमण दस्ता अतिक्रमण हटाने गया था, जिसका व्यापारी विरोध कर रहे थे। व्यापारियों से वार्ता कर उन्हें समझाया गया तो उन्होंने 2 दिनों में अतिक्रमण हटाने का वादा किया, जिससे अतिक्रमण दस्ता वापस आ गया। यह पूछे जाने पर कि किसी व्यापारी को सिपाही द्वारा डंडे से मारे जाने का सिर फटने की सूचना है, तो उन्होंने कहा कि ऐसी कोई बात नहीं है, यह मात्र अफवाह फैलाई गई है। श्री काशी विश्वनाथ मंदिर प्रशासन द्वारा ढूंढीराज गणेश जी के मंदिर को स्थानांतरित करने के प्रयास को माता अन्नपूर्णा मंदिर के महंत ने बड़ा झटका देते हुए कहा कि गणेश जी का मंदिर जहां है वहीं रहेगा। श्री काशी विश्वनाथ मंदिर प्रशासन की बड़ी कोशिशों के बीच शुक्रवार को माता अन्नपूर्णा मंदिर के महंत और महानिर्वाणी अखाड़े के शंकरपुरी ने शुक्रवार को बड़ा ऐलान कर दिया। काशीपुराधिपति श्री काशी विश्वनाथ के दर्शन से पहले प्रथम पूज्य ढूंढीराज गणेश मंदिर को स्थानांतरित करने की साजिशों पर एक पल में पानी फेर दिया।
तमाम अटकलों के बीच शुक्रवार को बाकायदा शंकरपुरी महाराज ने प्रेस वार्ता बुलाई और साफ शब्दों में कह दिया कि यदि ढूंढीराज गणेश की मूर्ति या मंदिर स्थानांतरित होगा तो काशी की जनता के साथ वह सड़क पर उतरने को बाध्य होंगे। उन्होंने कहा कि श्री काशी विश्वनाथ धाम के विकास के वह विरोधी नहीं है, लेकिन प्रथम पूज्य श्री ढूंढीराज गणेश के मामले में कोई समझौता नहीं होगा। वह जहां है वहीं रहेंगे। इससे यदि किसी ने छेड़छाड़ की तो ठीक नहीं होगा।
ढूंढी राज के पीछे कुछ कार्य चल रहे हैं, दीवार तोड़ रहे हैं, बाउंड्री तोड़ रहे हैं, मगर अभी ढूंढी राज तक पहुंचे नहीं हैं। ढूंढी राज के बगल में कार्य कर रहे हैं, तो उससे ऐसा लगता है कि ढूंढी राज को छेड़ सकते हैं और शासन की ऐसी मंशा है। तो शासन को अपनी मंशा में परिवर्तन करना चाहिए और ढूंढी राज को सुरक्षित रहें, क्योंकि काशी में देखा जाए तो ढूंढी राज प्रधान है, हिंदुओं के पहले देवता हैं, उनके साथ किसी प्रकार की छेड़छाड़ न हो, क्योंकि ये जो देवी देवता हैं ये प्राण प्रतिष्ठित हैं, किसी मानव के द्वारा नहीं है, ये स्वयंभू हैं और आदिकाल से हैं। देखा जाए तो इनको सतयुग से इनकी महिमा है और व्याख्या है, तो इनके साथ किसी प्रकार का छेड़छाड़ नहीं होना चाहिए। यही हमारा मानना है कि स्थान का और ढूंढी राज के साथ किसी प्रकार की छेड़छाड़ नहीं होगी तो शासन इसकी जिम्मेदार है।
श्री रामचरितमानस पर टिप्पणी एवं जलाए जाने के विरोध में भारतीय अवाम पार्टी के सुभाषवादी कार्यकर्ताओं ने गहरी नाराजगी जताई। दुनिया को शांति, त्याग और रामराज्य का पाठ पढ़ाने वाले पवित्रतम धर्म ग्रंथ श्री रामचरितमानस पर टिप्पणी करने और जलाए जाने को लेकर भारतीय अवाम पार्टी के सुभाषवादी कार्यकर्ताओं में गहरी नाराजगी है। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष नजमा परवीन के नेतृत्व में कार्यकर्ताओं ने लम्ही के मुंशी प्रेमचंद स्मृति द्वार पर प्रदर्शन किया। श्री रामचरितमानस को सर पर रखकर सर्वोच्च सम्मान दिया। हाथों में मुस्लिम महिलाओं ने तख्तियां लेकर संदेश दिया कि किसी धर्म का अपमान अब नहीं बर्दाश्त किया जाएगा। तख्तियों पर लिखा था, स्वामी तुझसे बैर सही तेरी अब खैर नहीं। स्वामी जिस दल में है उस दल पर प्रतिबंध लगे जैसे नारों के साथ प्रदर्शन कर रही महिलाएं काफी गुस्से में थीं। स्वामी प्रसाद का बहिष्कार हो के नारे के साथ उनका पुतला फूंका गया। भारतीय अवाम पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष नजमा परवीन ने कहा कि भारत में जब किसी का नया मकान बनता है तो मानस का अखंड पाठ करवाकर गृह प्रवेश किया जाता है। श्री रामचरितमानस दुनिया का पवित्रतम ग्रंथ है। यह सिर्फ सनातन धर्म के लिए ही नहीं बल्कि विश्व के प्रत्येक नागरिकों के लिए उपयोगी है। घर परिवार से लेकर देश चलाने तक की शिक्षा इस ग्रंथ से मिलती है। मानस पर टिप्पणी करने वाला स्वामी प्रसाद अधर्मी है, उसके पापों की सजा ईश्वर अवश्य उसे देगा। आज स्वामी प्रसाद को जेल भेजकर संपत्ति जब्त नहीं की गई तो कल सारे धर्म ग्रंथों पर सवाल खड़ा करने वाले पापियों की बाढ़ आ जाएगी। देश दंगे की आग में झुलस जाएगा। अखिलेश यादव ने स्वामी के खिलाफ कार्रवाई करने के बजाय उसका प्रमोशन कर भारत के लोगों को यह संदेश दे दिया है कि जो भारतीय धर्म ग्रंथों का अपमान करेगा उसे पुरस्कार मिलेगा। मुसलमानों से अपील है कि स्वामी प्रसाद का बहिष्कार करें, अन्यथा धर्म ग्रंथ के अपमान की आग उनके घरों तक भी पहुंच जाएगी। योगी जी तत्काल इस मामले पर सख्त कार्रवाई करें। पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष एवं दलित चिंतक ज्ञान प्रकाश ने कहा कि श्री रामचरितमानस की वजह से दलितों को सम्मान मिलता है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने भी भगवान श्री राम के पथ का अनुसरण कर देश को आजादी दिलाई। स्वामी प्रसाद ने श्री रामचरितमानस का नहीं, दलित समाज का भी अपमान किया है। भगवान वाल्मीकि ने भगवान श्री राम के चरित्र को संस्कृत में लिखा, उसी चरित्र और इतिहास को तुलसीदास ने अवधी में लिखकर घर घर तक पहुंचाया। कौन ऐसा है जो हनुमान चालीसा न जपता हो? स्वामी प्रसाद एक नाटकीय अधर्मी है जो समय पर अपने फायदे के लिए अपना चोला बदलता है। स्वामी प्रसाद को नारी और दलित की चिंता होती तो यह न बहन मायावती का साथ छोड़ता और न ही उसका अपमान करने वाली पार्टी में महासचिव बनता। प्रदर्शन में सूरज चौधरी, अनिल पांडे, ओपी सिंह, पीयूष पांडे, नीतीश सिंह, ओपी चौधरी, राजेश कनौजिया, मनीष मिश्रा, योगेंद्र कुमार, कन्हैया पांडे, प्रमन द्विवेदी, संदीप पांडे, राजकुमार, अफरोज खान आदि लोग शामिल हुए।
ने स्वामी प्रसाद मौर्य का पुतला फूका। उन्होंने रामचरितमानस का जो अपमान किया है उसके विरोध में हम लोगों ने स्वामी प्रसाद मौर्य का पुतला फूका है। उन्होंने जो धर्म ग्रंथ का अपमान किया है उसके विरोध में हम लोगों ने यहाँ पुतला फूका है और भारत की जनता बहुत ही आक्रोशित है। साथ ही साथ हम लोगों ने ये भी मांग की है कि उनके जल्द से जल्द गिरफ्तार करके उनकी सारी संपत्ति जब्त की जाए और योगी सरकार से भी ये मांग की है कि उनको जल्द से जल्द गिरफ्तार किया जाए और जल्द सख्त से सख्त उनके ऊपर कार्रवाई की जाए। आज उन्होंने एक धर्म ग्रंथ पर सवाल खड़ा किया है, उसकी आग बहुत जल्द ही दूसरे धार्मिक ग्रंथों पर भी खड़ी होगी। और मुस्लिम भाइयों से भी मेरी यही अपील है कि इन दलों का साथ छोड़े, स्वामी प्रसाद मौर्य का साथ छोड़े, नहीं तो आज उन्होंने रामचरितमानस पर सवाल खड़ा किया है, कल को इस्लाम धर्म के धार्मिक ग्रंथों पर सवाल खड़ा करेगी। ऐसे में मुस्लिम भाई सचेत हो जाए, नहीं तो ये आग उनके भी धार्मिक ग्रंथों पर फैलेगी और हमारे धार्मिक ग्रंथों पे ये आग ना फैले। ऐसे में मुस्लिम भाइयों को भी सचेत होना चाहिए और उन लोगों का साथ छोड़ना चाहिए।
ईंट के भट्टे पर दीवार गिरने से कोयला बिन रही दो महिलाओं की मृत्यु हो गई, जबकि तीन अन्य घायल हो गई। ईंट भट्टे पर दीवार गिरने से कोयला बिन रही चार महिलाएं उसकी चपेट में आ गई। दो महिलाओं की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि तीन अन्य घायल हो गई। इन्हें इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बड़ा गांव थाना क्षेत्र के अनौरा गांव में हुई घटना की जानकारी होने पर जिलाधिकारी, डीसीपी समेत अन्य अधिकारी मौके पर पहुंचे। सीसीटीवी में दुर्घटना का फुटेज देखा। मृतकों के स्वजन को आर्थिक सहायता का आश्वासन दिया गया है। एनडीआरएफ की टीम भी वहां पहुंची थी। सिगरा के रहने वाले अमर प्रधवानी का गोसाईपुर गांव में टाटा मार्ग का ईंट भट्टा वर्ष 1997 से है। ईंटों को पकाने में इस्तेमाल हुए कोयलों को बिनने के लिए महिलाएं वहां जाती हैं। गुरुवार की शाम को भगतुपुर गांव की वह भट्टे पर काम करने वाली महिलाएं चिमनी से सटाकर पकाने के लिए रखी ईंट के पास बैठकर भट्टे से कोयला बिन रही थी। इसी दौरान ईंट पकाने के लिए बनी दीवार उन पर गिर पड़ी। चार महिलाएं भक्तपुर की लालमणि देवी, माला देवी, भट्टे पर ईंट पथाई करने वाली भदोही के ज्ञानपुर की रीता देवी, बिहार की राधिका व छत्तीसगढ़ की जयंती देवी इसके नीचे दब गईं। चीख पुकार सुनकर आसपास के लोग पहुंचे। ईंटों को हटाकर उन्हें बाहर निकालने की कोशिश शुरू कर दी। सूचना मिलने पर बड़ा गांव थाना प्रभारी अश्विनी चतुर्वेदी व हरौआ चौकी प्रभारी सचिन पटेल पुलिस के साथ वहां पहुंच गए।
65 वर्षीय लालमणि देवी व 45 वर्षीय माला देवी की मौत हो गई थी। घायल रीता देवी व राधिका देवी तथा जयंती को हरहुआ के खुशहाल मेमोरियल हॉस्पिटल में पहुंचाया गया। जिलाधिकारी एस राजलिंगम, डीसीपी वरुणा विक्रांत वीर के साथ अन्य अधिकारी मौके पर पहुंचकर हालात का जायजा लिया। ईंटों के ढेर में अन्य लोगों के मौजूद होने की आशंका में एनडीआरएफ ने तलाशी अभियान चलाया। भट्टा मालिक को भी बुलाया गया। अनोरा के प्रधान दीपक चौहान व भक्तपुर के प्रधान प्रतिनिधि वंशराज यादव ने मृतकों के स्वजन को आर्थिक सहायता की मांग की।
और मौके पे आने के बाद पता चला कि यहाँ तो ईंट के बीच में जो कोयला रखते हैं उसको बीनने के लिए महिलाएं अंदर जाती थी। उस समय ईंट भी हटा रहे थे और अचानक जो चिमनी के साथ जो लगा हुआ ईंट का जो दीवार है वो गिर गया था। उसमें 4 महिलाएं दबने की सूचना मिली और 2 की मृत्यु हो चुकी है और 2 का जो है चोट लग गई। और अभी रेस्क्यू जारी रहेगा और भी कोई अंदर दबा तो नहीं है। ये रेस्क्यू ऑपरेशन अभी चल रहा है।
सर जिनकी मृत्यु हुई है सर, उनके परिवारों को सरकार की तरफ से।
नहीं, पहले अभी इसको जो रेस्क्यू ख़त्म कर दें, बाकी जो भी इसमें सहायता इनके लिए अनुमन्य है वो पूरा सहायता करेंगे। हम पहले रेस्क्यू पे फोकस कर रहे हैं अभी।
यहाँ पर वक्त चला छोटे से ब्रेक का, बने रहिए Siti Varanasi Live के साथ।
varanasi live, सच के साथ।
इंटरनेशनल हिंदू स्कूल है। साइंस, मैथ एवं कंप्यूटर लैब, सुसज्जित लाइब्रेरी, वाहन की उत्तम व्यवस्था, विभिन्न खेलों की शिक्षा, बच्चों के शारीरिक एवं मानसिक विकास हेतु योगा का प्रशिक्षण सुविधा। इतना ही नहीं, आपके छोटे बच्चों के लिए एक ऐसी जगह जहां हम देते हैं शिक्षा के साथ साथ मौज मस्ती भरा वातावरण। इंटरनेशनल हिंदू स्कूल, नगवा, लंका, varanasi.
बाल विद्यालय माध्यमिक सीनियर सेकेंडरी स्कूल, जहां मिलता है आपके बच्चों को उच्च शिक्षा एवं सुनहरा भविष्य। CBSE affiliated, play group according to home, 10+2 की उच्च शिक्षा एवं अनुशासन, कंप्यूटर क्लासेस, अत्याधुनिक science lab, student activities, SMS alerts, subject wise smart classes, बच्चों के सर्वांगीण विकास के लिए समय समय पर खेलकूद प्रतियोगिता, कल्चरल एक्टिविटीज। 50 वर्षों से अनुभवी शिक्षकों के साथ हमने बनाया आपके बच्चों का बेहतर कल। ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज विथ GPS, क्योंकि हम हैं बाल विद्यालय, तो आज बनाएं अपने बच्चों का बेहतर कल। एडमिशंस ओपन, बाल विद्यालय सीनियर सेकेंडरी स्कूल, प्रहलाद घाट एवं डोबरी, varanasi.
कोरोना वायरस ने देश में एक बार फिर से रफ्तार पकड़ ली है। ऐसे में जरूरी है कि सभी लोग पूरी एहतियात बरतें। घर से बाहर निकलते समय मास्क का सदैव प्रयोग करें। समय समय पर हाथों को सैनिटाइजर से सैनिटाइज करें। ज्यादा भीड़ भाड़ वाली जगहों में जाने से बचें। 2 गज की दूरी का पालन करें। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। जनहित में जारी varanasi live. Varanasi live, सच के साथ।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है।
भारत अध्ययन केंद्र के सहयोग से काशी हिंदू विश्वविद्यालय के कला संकाय प्रेक्षागृह में 2 दिवसीय रामायण कॉन्क्लेव का आयोजन किया गया है। अयोध्या शोध संस्थान, अयोध्या पर्यटन एवं संस्कृति विभाग, उत्तर प्रदेश द्वारा जन जन के राम विषय पर उत्तर प्रदेश के 16 जिलों में प्रस्तावित रामायण कॉन्क्लेव के आयोजन के क्रम में चित्रकूट के बाद द्वितीय पड़ाव के रूप में varanasi में भारत अध्ययन केंद्र के सहयोग से काशी हिंदू विश्वविद्यालय के कला संकाय प्रेक्षागृह में द्विदिवसीय रामायण कॉन्क्लेव का आयोजन किया गया। इसके अंतर्गत शुक्रवार को आयोजित उद्घाटन सत्र में लोक चेतना में श्री राम विषय पर मुख्य अतिथि के रूप में बोलते हुए श्री हनुमत निवास पीठाधीश्वर अयोध्या आचार्य मिथिलेश नंदनी शरण ने कहा कि राम सृष्टि की समस्त चेतना में व्याप्त हैं। कण कण में व्याप्त राम को प्रमाणित करने के लिए हमें किसी साक्ष्य की आवश्यकता नहीं है। प्रभु राम लोकमानस में प्रतिष्ठित हैं। जन्म से लेकर मृत्यु पर्यंत प्रत्येक व्यवहार में भगवान राम प्रेरक तत्व के रूप में हमारे बीच उपस्थित हैं। उद्घाटन सत्र की विशिष्ट अतिथि विभा त्रिपाठी थी। अध्यक्षीय उद्बोधन में संगीत नाटक अकादमी उत्तर प्रदेश के पूर्व अध्यक्ष प्रोफेसर राजेश्वराचार्य ने लोक में प्रचलित राम की उपस्थिति को अनेक लोक प्रचलित उक्तियों के माध्यम से रूपायित किया। उन्होंने कहा कि जीवन के अंतिम पड़ाव में भी व्यक्ति राममय होकर जीवन से जाता है। भगवान शिव भी काशी में आत्माओं को राम शब्द के सहारे ही मुक्त करते हैं। अतिथियों का स्वागत भारत अध्ययन केंद्र के समन्वयक प्रोफेसर सदाशिव द्विवेदी ने, अतिथियों का सम्मान क्षेत्रीय पुरातत्व अधिकारी varanasi डॉक्टर सुभाष चंद्र यादव ने, धन्यवाद ज्ञापन अयोध्या शोध संस्थान के निदेशक डॉक्टर लवकुश द्विवेदी ने तथा संचालन डॉक्टर अमित कुमार पांडे ने किया। इस कार्यक्रम में रामायण तथा उसके विविध पक्षों पर आधारित क्विज प्रतियोगिता में varanasi जिले के 25 विद्यालयों के कुल 300 छात्रों ने प्रतिभाग किया, जिसमें 50 विजेता रहे, जबकि सांस्कृतिक कार्यक्रम में 10 विद्यालयों के 125 छात्रों ने प्रतिभाग किया। सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन अदिति गुलाटी ने तथा संचालन डॉक्टर ज्योति सिंह ने किया। क्विज प्रतियोगिता का संचालन क्विज मास्टर निर्मल जोशी ने किया।
रामायण कॉन्क्लेव का आयोजन यहाँ किया जा रहा है। बनारस में 2 दिवसीय रामायण कॉन्क्लेव का आयोजन हो रहा है, जिसमें संगोष्ठी, क्विज प्रतियोगिता, बच्चों के सांस्कृतिक कार्यक्रम और सांस्कृतिक कार्यक्रम है। उस क्रम में यहाँ पे रामनगर की रामलीला पे आधारित एक चित्र प्रदर्शनी भी लगी हुई है और इसके बाद अंदर प्रदर्शनी के बाद अंदर संगोष्ठी चल रही है। संगोष्ठी के बाद बच्चों की क्विज प्रतियोगिता और सांस्कृतिक कार्यक्रम। तो ये 2 दिवसीय आयोजन उत्तर प्रदेश संस्कृति विभाग, पर्यटन विभाग के सहयोग से अयोध्या शोध संस्थान के सौजन्य में कराया जा रहा है। इसमें काशी हिंदू विश्वविद्यालय का जो भारत अध्ययन केंद्र है वो सहयोगी है।
कहाँ बाहर से भी कुछ छात्र आए?
जी, यहाँ पे इसके प्रतिभागी शहर के भी हैं, बाहर से भी लोग आए हैं, अयोध्या से, चित्रकूट से, लखनऊ से। फिर कलाकार जो हैं वो मुंबई से हैं, दिल्ली से हैं और स्थानीय कलाकार हैं जिनकी सांस्कृतिक प्रस्तुतियाँ होनी है। इसके साथ ही शहर के लगभग 20 विद्यालयों के छात्र छात्राएं भी सांस्कृतिक कार्यक्रम की प्रस्तुति करेंगे।
G20 सम्मेलन के मद्देनजर छावनी बोर्ड ने कैंटोनमेंट की सड़कों के चौड़ीकरण का कार्य युद्ध स्तर पर प्रारंभ कर दिया है।
कैंटोनमेंट बोर्ड ने G20 सम्मेलन की तैयारियां युद्ध स्तर पर शुरू कर दी हैं। इसके तहत मिंट हाउस तिराहे से PNU club की तरफ जाने वाली सड़क के चौड़ीकरण का कार्य शुरू हो गया है।
शुक्रवार को जेसीबी और मजदूरों को लगाकर आधी सड़क घेरकर बने फुटपाथ को तोड़ने का काम शुरू हुआ। इस कार्य के बाद दोनों तरफ से सड़क कम से कम 40 फुट चौड़ी हो जाएगी। इससे कैंट रेलवे स्टेशन जाने वालों को काफ़ी सुविधा होगी। कुछ साल पहले बने फुटपाथ से यातायात में काफ़ी समस्या आती थी। लोग बाग अपने वाहन सड़क पर खड़ा करते थे, इससे अक्सर जाम लगता था। इसके अलावा छावनी बोर्ड ने आज अवैध होर्डिंग व पुलिस बूथ को भी हटाने का काम शुरू किया। जेई सचिन श्रीवास्तव ने बताया कि सड़क चौड़ीकरण से यातायात की समस्या काफ़ी हद तक दूर होगी। इसके पहले छावनी बोर्ड ने गुरुवार को क्षेत्र में अवैध ढंग से रखी गई गुमटियों और ठेलों को हटा दिया था। कैंटोनमेंट बोर्ड ने ट्रायल के तौर पर मिंट हाउस से इंडिया होटल जाने वाली सड़क पर वेंडिंग जोन भी बनाया है। अगर इसमें यातायात की समस्या उत्पन्न होगी तो इसे हटा दिया जाएगा। यह जानकारी जेई सचिन श्रीवास्तव ने दी है।
सुविख्यात कथावाचक आनंद मूर्ति गुरुमा ने काशी में ज्ञान, भक्ति और योग की अमृत वर्षा एवं काशी के महात्म्य पर चर्चा किया। शुक्रवार को रुद्राज कन्वेंशन सेंटर सिगरा में आयोजित पत्रकार वार्ता में सुविख्यात कथावाचक आनंद मूर्ति गुरुमा ने काशी में ज्ञान, भक्ति और योग की अमृत वर्षा एवं काशी के महात्म्य की चर्चा की। आनंद मूर्ति गुरुमा ने काशी के महात्म्य की चर्चा करते हुए कहा कि विश्व के सर्वाधिक प्राचीन ग्रंथ ऋग्वेद में काशी का उल्लेख मिलता है। काशी शिव के त्रिशूल पर विराजित है। काशी ब्रह्मा द्वारा अध्यासित, सदा सेवित और रक्षित है। काशी सदैव आध्यात्म, संस्कृति और शिक्षा का केंद्र रही है। भगवान बुद्ध को ज्ञान तो बोध गया में मिला, पर धर्म चक्र प्रवर्तन के लिए वह ज्ञान और अध्यात्म केंद्र काशी के पास ऋषिपत्तन सारनाथ आते हैं। वेदांत के सबसे बड़े प्रवक्ता आदि गुरु शंकराचार्य केरल प्रदेश के कालड़ी नामक स्थान से काशी आते हैं। महान संत नानक काशी आते हैं। काशी में कबीर के स्वर में निर्गुण की गूंज होती है तो रामकथा के माध्यम से तुलसी सगुण और निर्गुण के बीच समन्वय स्थापित करने का काम करते हैं, जिसे काशी ने स्वीकार किया, उसे संसार ने स्वीकार किया। ऐसी अति वैशिष्ट्य काशी में ज्ञान, भक्ति और योग की अमृत वर्षा के माध्यम से लोक कल्याण के लक्ष्य की प्राप्ति ही हमारा ध्येय और उद्देश्य है।
चाहे मॉडर्न या कॉन्वेंट एजुकेटेड हो, तो वो कहता है तिलक नहीं मैं लगाऊंगा, तिलक लगाने में उसको शर्म आती है। वो तिलक लगाने में उसका विज्ञान क्या है, क्योंकि आपका ये जो पाइनियल ग्लैंड है ये उसको एक्टिवेट कर सकता है अगर आप वहाँ पर एकाग्रता साधते हैं। तो जो योग की पद्धतियां हैं जो हमारे जीवन को श्रेष्ठ और ऊंचा बना सकती है, क्योंकि जब आपका पाइनियल ग्लैंड एक्टिवेट होता है तो आपकी स्मरण शक्ति अच्छी होती, धृति और स्मृति अच्छी होती है। तो अगर आप शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं या कॉलेज में या स्कूल में है या राजनयिक है, तो आपको एक अच्छी बुद्धि की आवश्यकता है, एक अच्छी स्मृति की आवश्यकता है, अच्छे स्वास्थ्य की आवश्यकता है। तो चिंता मुक्त होने के लिए धर्म की शरण में तो आना ही होगा। तो इस ज्ञान, विज्ञान और योग के साथ एक सुंदर जीवन हम जिए और एक सुंदर समाज का सृजन हम करें।
इसके लिए ये मेरा इस नगरी में आने का कारण था। और
अखिल भारतीय मेघबरन सिंह व तेज बहादुर सिंह स्मृति हॉकी प्रतियोगिता का आयोजन करमपुर स्टेडियम में 4 फरवरी से होने जा रहा है। करमपुर गाजीपुर स्थित मेघबरन सिंह स्टेडियम में 26वीं अखिल भारतीय मेघबरन सिंह व तेज बहादुर सिंह स्मारक हॉकी प्रतियोगिता 4 फरवरी से आयोजित होने जा रहा है। इस संदर्भ में शुक्रवार को मीडिया के साथ बातचीत में पूर्व सांसद व कार्यक्रम संयोजक राधे मोहन सिंह ने बताया कि एस्ट्रोटर्फ पर खेले जाने वाला यह प्रतियोगिता 4 फरवरी को सुबह 11 बजे प्रारंभ होगा, जो 10 फरवरी तक चलेगा। उद्घाटन समारोह के मुख्य अतिथि आरपी सिंह व वर्तमान हॉकी के सितारे राजकुमार पाल रहेंगे, जो कि भुवनेश्वर में संपन्न हुए विश्व कप का हिस्सा रहे हैं। प्रतियोगिता में प्रथम स्थान के विजेता को 1 लाख रुपए तथा उप विजेता को 60,000 रुपए तक का इनाम दिया जाएगा। इस बार कुल 26 टीमें भाग ले रही हैं। इस प्रतियोगिता में प्रतिदिन 4 मैच खेले जाएंगे। प्रतियोगिता का फाइनल 10 फरवरी को होगा।
हमारे यहाँ लगभग 200 बच्चे हैं जो कि हॉकी के अच्छे खिलाड़ी कल दिन होने वाले हैं और इसके पीछे स्वर्गीय तेज बहादुर सिंह जी की जो हमें प्रेरणा मिली है, जो वह चाहते थे कि हमारे बच्चे देश दुनिया में अपने देश का नाम रोशन करें, उसके लिए ये सब प्रयास हम लोग कर रहे हैं। और इस प्रतियोगिता के माध्यम से जो छोटे बच्चे हैं उनके अंदर एक तरह का आत्मविश्वास भी पैदा करना होता है कि जब यह लड़के इतने बड़े खिलाड़ी हो सकते हैं तो हम क्यों नहीं हो सकते।
इस प्रतियोगिता में कितनी टीमें भाग ले रही हैं?
इस प्रतियोगिता में पूरी 26 टीमें हैं और कई टीमों का यहाँ पर आना शुरू हो गया है, जिनका ठहराव करमपुर के मेघबरन सिंह डिग्री कॉलेज में रहना होता है। चूँकि यह 26 वर्षों से चल रहा है।
इसी के साथ Siti Varanasi live का ये संस्करण में समाप्त करते हैं। मुझे दीजिए आज्ञा, नमस्कार।
Varanasi live, सच के साथ।